दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में कुछ बताने वाला हूं। आप लोगों ने कमेंट किया था, करण भाई ये बताइए फ्रंट फ्लिप हम कैसे सीखे, फ्रंट फ्लिप ऊपर आप वीडियो बनाइए। और बहुत से भाई ने ये कमेंट किया था, करण भाई ये बताइए साइड स्लिप की वीडियो आप कब बनाओगे। मैं आपको ये बता दूं, मेरे साथ कोई नहीं आता, मेरा दोस्त भी नहीं आता, कोई भी नहीं आते हैं प्रैक्टिस करने के लिए। आपने देखा होगा मैं खुद अकेले करता हूं। आप लोग जानते हो करण भाई मोबाइल फ़ोन से वीडियो बनाते हैं, क्योंकि मैं देखो जैसे फ्रंट फ्लिप की वीडियो बनाऊंगा या साइड स्लिप की वीडियो बनाऊंगा तो आप लोगों को पूरा नहीं दिखा पाऊँगा और आप लोग समझ नहीं पाओगे, आप लोग सीख नहीं पाओगे। इस कारण मैं अभी वीडियो नहीं बना रहा हूँ। आप लोग दो या तीन दिन इंतज़ार कर लो, आपको फ्रंट फ्लिप और साइड स्लिप की वीडियो मिल जाएगी। क्योंकि आप लोग जानते हो करण भाई मोबाइल फ़ोन से वीडियो बनाते हैं, क्योंकि मैं रनिंग लूँगा, दौड़ के आऊँगा और फ्रंट फ्लिप करूँगा, साइड स्लिप करूँगा, आप लोगों को दिखेगा नहीं पूरी, तो आप लोग नहीं सीख पाओगे। तो आप लोग दो या तीन दिन इंतज़ार कर लो, आपको वीडियो मिल जाएगी और आप लोग सीख जाओगे। तब तक मैं आपको इस वीडियो में ये बताने वाला हूँ, आप लोग बैक हैंडस्प्रिंग कैसे स्टार्ट करोगे और बैक हैंडस्प्रिंग कैसे सीखोगे और बैक फ्लिप कैसे सीखोगे, दोनों चीज़ को मैं आपको बताने वाला हूँ, बैक हैंडस्प्रिंग और बैक फ्लिप। पहले आप लोग ये सोचो, मैं अपना पीछे जाने में डर ख़त्म कर दूंगा तो मैं बैक हैंडस्प्रिंग बहुत जल्द सीख जाऊंगा, बैक फ्लिप भी आप लोग सीख जाओगे। यकीन मानो मैं आप लोगों का पीछे जाने में डर जड़ से ख़त्म कर दूंगा, ख़त्म कर दूंगा। यकीन मानो आप लोग ये वीडियो को शुरू से अंत तक देखो ज़रूर। और जो भाई इस वीडियो को पहली बार देखना है, प्लीज़ आप लोग अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लो और सब्सक्राइब के साइड में एक बेल आइकन घंटी भी होगी, आपको उसे भी प्रेस कर देना है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना। देखो यहाँ पर मैं आपको एक्सरसाइज बताने वाला हूँ, एक या दो एक्सरसाइज बताऊँगा, आप लोग उनको बैक हैंडस्प्रिंग या बैक फ्लिप करने से पहले आपको करना है। तो सबसे पहले आप लोग ये सोचो, मुझे पीछे जाने का डर खत्म करना। तो सबसे पहले आप लोग अपने हैंड की एक्सरसाइज जितना हो सके हैंड पीछे को ओर खींचो, जिसे हम लोग कहते हैं आर्प जंप। आप लोग हैंड पीछे को ओर खींचो जितना हो सके और ऐसे ऐसे कर लो। ये एक्सरसाइज सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है। आपके हैंड जितने लूज होंगे उतनी जल्द आप लोग back handspring back flip सीखोगे। ये एक्सरसाइज कर लो। आप लोग जब हैंड की एक्सरसाइज कर लेना और आपको सही तरह से ब्रिज एक्सरसाइज आना चाहिए। कैसे होती है यहाँ पर मैं आपको करके दिखा देता हूँ। आप लोग सही तरह से भी नहीं कर पाते तो फिर भी आप लोग सीख जाओगे। देखो आपको किसी जगह लेट जाना है, लेटने के बाद आपको अपने हैंड ऐसे करके रखना है, ऐसे करके, ऐसे करके ज़मीन पे पैर को मोड़ना है और, और आपको अपनी कमर को ऊपर की ओर उठाना, ऐसे करके, ऐसे ऐसे करके आपको करना है। आप लोग देख लो ऐसे। आपसे इस प्रकार नहीं होता तो कोई दिक्कत नहीं, आप लोग ये कर लेना। आपसे उस प्रकार नहीं होता तो आप लोग इस प्रकार कर लेना। देखो ऐसे करके, ऐसे ऐसे कर लेना, ऐसे करके आपको करना है। आप लोग देख लो।
ऐसे कर लो। आपसे थोड़ा होगा जब आप लोग पहली बार करोगे, मगर आप लोगों से होने लगेगा। अब यहाँ पर सबसे ज़रूरी बात आती है, आप लोग सेफ्टी का विशेष ध्यान देना, सेफ्टी का विशेष ध्यान देना। जहाँ भी आप लोग प्रैक्टिस करो, आप लोग गिरो तो आपको चोट ना लगे, तो आप लोग इतनी एक्सरसाइज कर लेना। और ये जो कहते हैं हमारे हैंड पीछे नहीं जाते हैं, हैं तो आप लोग इसकी प्रैक्टिस जितना हो सके ये शोल्डर को ऐसे ऐसे कर लो, ऐसे ऐसे। तो सबसे पहले आप लोग इस प्रकार बैठ जाना, देखो बैठ जाना। बैठने के बाद आपको अपने हैंड ऐसे करके रखना है, देख सकते हो ऐसे करके, ऐसे करके पहले आपको अपने हैंड ले जाना, ऐसे करके, ऐसे हैंड सीधे ले जाना है और इतनी बॉडी आपको लचाना है, जैसे आप लोग डी बनते हो आपको उसी प्रकार करना है। और आप लोग सेफ्टी का विशेष ध्यान देना। अब देखो यहाँ पर मैं आपको करके दिखाता हूँ ऐसे। तो आप लोगों से इसी प्रकार होगा जब आप लोग स्टार्ट करोगे तो। और आपको इसी प्रकार करना है, आप लोगों को जल्द सीखना है तो बैक हैंड स्प्रिंग इसी प्रकार करना है। और आप लोगों से इस प्रकार होगा भी जब आप लोग पहली बार करोगे तो। तो आप लोग अपने हैंड ऐसे करके रखोगे, देखो ऐसे बैठोगे और पहले आपको अपने हैंड ले जाना, ऐसे सीधे हैंड ले जाना, सीधे बिल्कुल ऐसे करेंगे, ऐसे ऐसे करके। तो आप लोग देख लो, सेफ्टी का ध्यान रखते हुए मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ। देखो गर्दन के बल भी गिर जाता हूँ मगर मेरे चोट नहीं लगती है, तो मेरे अंदर डर नहीं है। तो आप लोग भी सेफ्टी का जब ध्यान रखोगे, इस प्रकार प्रैक्टिस करोगे तो आपसे आ जाएगा। तो आप लोग इसी प्रकार करो, अपने हैंड ऐसे सीधे रखो और पहले हैंड ले जाओ, देखो ऐसे करके, देखो ये। तो आप लोग ये सोचो मुझे अभी बैक हैंड स्प्रिंग नहीं करना है, मुझे पीछे जाना है, मुझे डर अपना ख़त्म करना है। तो आप लोग जानते हो आपका डर ख़त्म हो जाएगा तो आप लोग बैक हैंड स्प्रिंग कर लोगे। तो आप लोग देखो और एक बार हैंड आपको ऐसे करके रखना है, यहीं से आपको सीधे अपने हैंड ले जाना है और ये अपने पैर से जंप, जैसे हम डी बनते हैं ना उस प्रकार करना है। देखो ऐसे करके, ऐसे करके देख सकते हो ऐसे। तो आप लोग गिरोगे जब स्टार्ट करोगे तो आप लोग इसी प्रकार करना। देखो ऐसे करेंगे हैंड, यहीं से हम पहले हैंड ले जाएंगे, फिर हम थोड़ा पैर से पुश करेंगे ऐसे ऐसे करके। तो आप लोग देख सकते हो मैं गर्दन के बल गिर जाता हूँ, क्योंकि बहुत से भाई कमेंट कहते हैं करण भाई मैं गर्दन के बल गिर जाता हूँ, मेरे हैंड मुड़ जाते हैं। देखो जब आप लोग स्टार्ट करोगे, गर्दन के बल गिरोगे, हैंड मुड़ेंगे, तब आप लोग इसकी प्रैक्टिस करते जाओगे तो आपसे आ जाएगा। तो आप लोग देख रहे हो मैंने सेफ्टी के ध्यान रखा और प्रैक्टिस कर रहा हूँ, इसी प्रकार आप लोगों से भी होगा। तो आप लोग एक बार और देख लो, प्रैक्टिस करते जाना करते जाना आपसे आ जाएगा। फिर मैं आपको सही तरह से करके दिखा देता हूँ। तो और देख लो, ऐसे करके आपको अपने हैंड रखना है, देख लो, और इतना डाउन, और ये पहले हैंड ले जाना, देखो ऐसे करके देखो ये जब आप लोग इतना कर लो फिर आप लोग क्या करना, बैक हैंड स्प्रिंग की प्रैक्टिस करना। आप कैसे करना यहाँ पर मैं आपको करके दिखाता हूँ। ऐसे हैंड हम रखेंगे डाउन, डाउन होने के साथ हैंड उसी प्रकार ले जाना जैसे आप लोग अभी बैठ के कर रहे हैं तो उसी प्रकार आपको करना है। देखो ऐसे, ऐसे करके। तो आप लोग देख सकते हो, आपसे भी इसी प्रकार होगा। आप लोग बैठे आओगे, कभी आप लोग गिर जाओगे, आप लोग मगर हार मत मानना, इसकी प्रैक्टिस करते जाना। और देख लो आप लोग ऐसे करके, तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर बालू है इसलिए सही तरह से नहीं हो रहा है क्योंकि मेरे पैर भी फिसल जाते हैं, मेरे हैंड भी फिसल जाते हैं। देखो यहाँ पर गड़ जाते हैं, देख सकते हो ऐसे करके। तो इसलिए मुझसे सही तरह से यहाँ पर नहीं हो सकती है। आप लोग मगर इस प्रकार प्रैक्टिस करोगे तो आप लोग यकीन मानो सीख जाओगे। आपका डर जब ख़त्म हो जाएगा तो आप लोग जानते हो आप लोग कोई भी स्टंट सीख सकते हो। और देख लो एक बार, आपको हैंड ऐसे रखना है सीधे, बिल्कुल आपको अपने हैंड रखना है डाउन, यहीं से ऐसे करके करना है, ऐसे करके। तो आप लोग इस प्रकार प्रैक्टिस करते हो तो आपका डर भी खत्म हो जाएगा और आप लोग घर पर बैक हैंड स्प्रिंग सीख भी जाओगे। तो आप लोगों को मैंने बता दिया यहाँ पर सही तरह से नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ पर बालू है, मेरे पैर गड़ जाते हैं, फिसल जाते हैं। तो मैं आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो आप लोग इस प्रकार प्रैक्टिस करो, आप लोग यकीन मानो सीख जाओगे। मिलते हैं अगले वीडियो पर, बाय। और आप लोग अपना ख्याल रखना।